नमस्कार दोस्तों, 21 सितंबर 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं। एक दो एडिटोरियल्स मैं स्किप कर रहा हूं, जैसे पहला एडिटोरियल है seeming mistrust that should have should not boil over. ये एक्चुअली में जो केरला में कम्युनल डिसकंटेंट चल रहा है, जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग बोल रहे हैं कि जो क्रिश्चियन वुमेन को मुस्लिम्स द्वारा कम्युनलाइज किया जा रहा है, कन्वर्ट किया जा रहा है, ड्रग एक्सप्लॉयटेशन में लगाया जा रहा है, ये टॉपिक हम लोग बहुत डिटेल में बातचीत कर चुके हैं। इसके कंटेक्स्ट में एक हेट स्पीच का आर्टिकल भी आया है। ये भी, ये जो सीरो मालाबार चर्च के आप कह सकते हो जो मार जोसेफ कैलरंगाट हैं, जिन्होंने केरला में यही क्रिश्चियनिटी और मुस्लिम वाला स्टेटमेंट दिया, तो ये दो आर्टिकल्स इसी पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड हैं और इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड जितनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, तो no need for delving into them again, क्योंकि सारी इंपॉर्टेंट चीजें इसकी हो चुकी हैं। एक जो अगला इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वो है हायर एजुकेशन रैंकिंग। मैं बोलूंगा आज का सबसे बेस्ट आर्टिकल ये है। देखिए, अभी 9 सितंबर को यूनियन मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन द्वारा नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क ने अपनी रैंकिंग्स रिलीज की। अब इन रैंकिंग्स का क्या ऑब्जेक्टिव है, इनके क्या-क्या फायदे हैं और ओवरऑल इन रैंकिंग्स को डेसिफर करके हमारे देश में यूनिवर्सिटीज की फंक्शनिंग में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, इस बात को आइडेंटिफाई किया यहाँ पे फुरकान कमर साहब ने। मैं बोलूंगा बहुत अच्छा आर्टिकल है, इसको हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। नेक्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो है भाई आपका डन एंड डस्टेड। ये बात कर रहे हैं NRC की, यानी National Register of Citizens की। मतलब National Register of Citizen आपने कर तो दिया, लेकिन उसके बाद डस्टेड कर दिया। डस्टेड मतलब आपने उसको इग्नोर करके साइड फेंक दिया है, उसके आगे आप उसमें कुछ नहीं कर रहे हो। तो अभी नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स में क्या अपडेट है, इस अपडेट के बारे में बातचीत करेंगे। इस पर्टिकुलर इशू को जल्दी सुलटाना क्यों जरूरी है, सरकार इसको क्यों डिले हो रही है, इसके बारे में यहाँ पे एक व्यू पॉइंट दे रखा है। अलग-अलग प्लेयर्स यहाँ पे क्या बोल रहे हैं with respect to National Register of Citizens, इसको समझने की कोशिश करेंगे। फिर नेक्स्ट एक आर्टिकल है आपका the end game, guarantees for bad bank. ये एक्चुअली में भी National Asset Reconstruction Company Limited के बारे में एक न्यूज निकल के आई थी। फिर इंडिया डेप्ट रेजोल्यूशन कंपनी, सरकार ने बोला कि 30,600 करोड़ रुपए हम इस बैड बैंक में इन्फ्यूज करेंगे अगले 5 सालों में। देखिए, इस पर्टिकुलर टॉपिक को मैंने 10 मिनट बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया था। कहां एक्सप्लेन किया था? तो अगर आप मेरी 17 सितंबर वाली daily current affairs burning news discussion में जाते हैं, सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर, तो सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर के daily burning news current affairs discussion में जाइए, आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक का 10 मिनट का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलेगा। फर्स्ट न्यूज ही मैंने यहाँ पे कवर कर रखी है। तो इस particular government sets up bad bank to clear the NPMs, जहां जितना डिटेल में मैंने आपको ये चीज यहाँ पे बता रखी, कहीं पे भी आपको नहीं बताई जाएगी। ओवरऑल ये पूरा टॉपिक आपको ढंग से समझ में आ जाएगा। इंडिया डेप्ट रेजोल्यूशन कंपनी का क्या लेना देना है, National Asset Reconstruction Company Limited का क्या लेना देना है, कौन सी प्राइवेटली ऑन है, कौन सी सरकारी ओन्ड है, बैक स्टॉप अरेंजमेंट क्या है, 30,600 करोड़ रुपया कैसे इस्तेमाल होगा, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर का क्या बोलना है, everything is covered here. So go and watch this video. मैं रेफरेंस इसलिए दे रहा हूं because this reference is important.
फिर नेक्स्ट आर्टिकल जो मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा that is related to ease of doing business rankings. Ease of doing business rankings को अभी रिसेंटली 16 सितंबर को स्क्रैप कर दिया गया है। क्यों स्क्रैप किया गया इसके बारे में एक बेसिक जानकारी हमने करंट अफेयर्स में देखी है। यहाँ पे पूरा का पूरा एक एडिटोरियल छाप दिया है आर नाग, नागराज साहब ने, तो इस एडिटोरियल को समझेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट है तो इस चीज को समझेंगे। प्लस मैरिटल रेप को क्रिमिनलाइज करने से रिस्पेक्ट में एक आर्टिकल है, रिपीटेड पॉइंट से पहले मैंने इस टॉपिक को कवर किया है तो अलग से मैं इसमें डिस्कशन नहीं कर रहा हूं। तो कुल मिला के तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपको ढंग से समझाऊंगा। Got it? आगे बढ़ने से पहले भाई अपने मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं हमको किसने किसने ज्वाइन किया है। तो श्वेता गोयल ने हमको ज्वाइन किया है, विष्णु प्रताप ने हमको ज्वाइन किया। विष्णु प्रताप का ये सेकंड मंथ है as a member, welcome back Vishnu, thank you so much for joining. Kaushalendra Singh ने हमको ज्वाइन किया है, मुनिराज सिंह राजपूत ने हमको ज्वाइन किया है, ए एन एम ने हमको ज्वाइन किया है। ए एन एम का ये second month as a member, welcome back A N M, thank you so much for joining. Shoes hub hub ने हमको ज्वाइन किया है, तमन्ना दहिया ने हमको ज्वाइन किया। तमन्ना दहिया का ये एट्थ मंथ है as a member, welcome back Tamanna, thank you so much for joining. अब भैया आठ महीने से जो लोग ज्वाइन करके रखते हैं, बहुत सारे ऐसे ऐसे लोग हैं जिन्होंने बहुत लंबे टाइम पीरियड के लिए चैनल ज्वाइन कर रखा है, तो special thanks to you guys and special thanks to everyone. Tamanna, shoes hub hub, A N M second month as a member, Muniraj Singh Rajput, Kaushalendra Singh, Vishnu Pratap second month as a member, Shweta Goyal. I welcome you all to my channel. Thank you so much for helping me in being sustainable. चलिए अपने डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। Fund and faculty count in higher ranking education, मतलब higher education ranking, the new edition of national institutional ranking framework highlights the huge gap between the best and the rest. भैया नेशनल एजुकेशन रैंकिंग फ्रेमवर्क में जैसे जैसे आप नीचे की तरफ आओगे, मतलब फर्स्ट ऑफ रैंक से लेके अगर आप हंड्रेड ऑफ रैंक की तरफ पहुंचोगे तो क्या चेंजेस आए हैं, इन चीजों को यहाँ पे काफी बहुत डिटेल में आइडेंटिफाई किया गया है। इसी डिटेल्ड आइडेंटिफिकेशन को यहाँ पे समझेंगे। ये जो छठी रैंकिंग है NIRF की, इसको रिलीज किया हमारे यूनियन मिनिस्टर फॉर एजुकेशन ने 9 सितंबर 2021 को। जो लोग टॉप 100 में आ गए हैं वो तो भाई देखो खुश हैं, वो तो ऑब्वियसली बात है खुश होंगे ही होंगे। कुछ लोग जिनकी रैंकिंग इंप्रूव हुई है वो ज्यादा खुश हैं, कुछ लोग जिनकी रैंकिंग थोड़ी नीचे गई है वो दुखी हैं, बट ओवरऑल टॉप 100 में है तो चलो नाक बच गई इस प्रकार से सोच रहे हैं। और कुछ लोग जो टॉप 100 में नहीं है वो किस हिसाब से सोच रहे हैं, आप देखिए, चूंकि NIRF टॉप 100 को ही रैंक करता है तो लगभग 935 यूनिवर्सिटीज इंडिया की ये इससे बाहर है। तो जो भी इससे बाहर है तो ओवरऑल वो अपने एक्सक्यूजेस दे रहे हैं कि हाँ भाई ठीक है, हमसे ये गलती हो गई, आगे आने वाले समय में हम अपनी रैंकिंग्स को सुधारने की कोशिश करेंगे। जिनकी रैंकिंग थोड़ी नीचे गिरी है बट टॉप 100 में, वो अपनी फॉल्ट्स को ढूंढ रहे हैं, और जो इंप्रूव हुए हैं उनको तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशन देने वाली बात है। अब ये रैंकिंग वाला जो फ्रेमवर्क है इसको ट्रॉमा की तरह बताया जा रहा है, एक टेंशन की तरह बताया जा रहा है इन इंस्टीट्यूशंस के लिए। चूंकि सिर्फ NIRF ये अकेली यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स नहीं निकलती हैं। एक रैंकिंग निकलती है academic ranking of world universities, एक निकलती है टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग्स, एक निकलती है क्वैक्वेरेली साइमंड्स रैंकिंग्स। तो इस प्रकार की रैंकिंग्स अक्सर कर इन यूनिवर्सिटीज को, इंस्टीट्यूशंस को इस बात पे मजबूर करती हैं सोचने के लिए कि भाई इनके एडमिनिस्ट्रेशन में क्या प्रॉब्लम है, कुछ प्रॉब्लम चल रही है क्या। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस video को शेयर नहीं किया है, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें if you can do it, that is definitely very helpful. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अब सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि इन रैंकिंग्स के ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या हैं। इसके बहुत से ऑब्जेक्टिव्स हैं और आप कह सकते हो एडवांटेजेस भी बहुत सारे हैं। पहली बात तो अगर किसी इंस्टीट्यूट की रैंकिंग अच्छी है तो स्टूडेंट्स को ऑब्वियस सी बात है एक पुश होगा कि हाँ भाई हम उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में जाके पढ़ें। For example Indian Institute of Bombay, Delhi, Kanpur, ठीक है, इस प्रकार के इंस्टीट्यूट्स में पढ़ने की कोशिश क्यों करते हैं आईआईटी के जो एस्पिरेंट्स होते हैं, क्योंकि ये टॉप लेवल के इंस्टीट्यूशंस हैं। फैकल्टी भी इन इंस्टीट्यूशंस में जाके पढ़ाना चाहती है, जो प्रोस्पेक्टिव एम्प्लॉयर्स हैं वो भी इन इंस्टीट्यूशन में पहुंचते हैं। अब आईआईटी मुंबई के कैंपस में बड़ी से बड़ी आके सॉफ्टवेयर कंपनी खड़ी हो जाती है, उनको पता है यहाँ पे जो भी बच्चा मिलेगा वो टैलेंटेड रॉट होगा, समझ गए। तो कौन सा बेस्ट इंस्टीट्यूशन है ये पता रहे तो बच्चों को भी आसानी, फैकल्टी को भी आसानी, और जो नौकरी देने वाले लोग हैं उनको भी आसानी। प्लस एक इंस्टीट्यूट जितना बेस्ट होगा उसको रिसर्च फंडिंग लेनी उतनी ही आसान होगी, और हायरिंग्स के लिए वो टारगेट कैंपसेस होगा, ज्यादातर नेशनल और इंटरनेशनल कंपनीज इसी इंस्टीट्यूट के कैंपस में आएंगी। अब जब रैंकिंग्स आती है तो रैंकिंग में कंपटीशन वाला एनवायरनमेंट आता है। अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस कोशिश करेंगे कि हम इस आगे वाले इंस्टीट्यूशन को पीछे छोड़ दें। अब जब इंस्टीट्यूशन को पीछे छोड़ना है तो अपने क्वालिटी में इंप्रूवमेंट करना है, क्वालिटी में इंप्रूवमेंट करना है तो अपनी पॉलिसी को बेटर करना है। तो ओवरऑल यहाँ पे कंपटीशन के माहौल में इंस्टीट्यूट्स अच्छा परफॉर्म करते हैं। अच्छा, एक और बात है, अगर आपकी रैंकिंग हाई है तो सरकार की तरफ से आपको बहुत से प्रिविलेजेस मिलेंगे। ओवरऑल आपको अपना एडमिनिस्ट्रेशन चलाने में ऑटोनॉमी दी जाएगी, क्योंकि सरकार फिर ज्यादा इंटरफेयर नहीं करेगी। सरकार को लगेगा कि के कोई एक इंस्टीट्यूशन एकेडमिक फील्ड में जबरदस्त परफॉर्म कर रहा है तो फिर सरकार वहां पे अननेसेसरली इंटरवीन नहीं करेगी। प्लस ये यूनिवर्सिटीज ओपन कोर्सेज ऑफर कर सकती हैं, डिस्टेंट मोड प्रोग्राम ऑफर कर सकती हैं, फॉरेन यूनिवर्सिटीज के साथ कोलैबोरेट कर सकती हैं, फॉरेन यूनिवर्सिटीज भी खुशी-खुशी इन यूनिवर्सिटीज के साथ कोलैबोरेट करेंगी जो कि NIRF या बाकी रैंकिंग्स में बहुत ज्यादा ऊपर है। तो कुल मिला के हमने ये देखा है कि रैंकिंग बहुत सारे यूजफुल पर्पसेस को सर्व करती है, नो डाउट। ओके, रैंकिंग से हमको ये पता चल जाता है कि इंप्रूवमेंट के क्या-क्या एरियाज हैं यहाँ पे, कैसे उन एरियाज में काम करके डेफिशिएंसी को हटाया जा सकता है, क्वालिटी को इंश्योर किया जा सकता है, एक्सीलेंस को प्रमोट किया जा सकता है।
लेकिन हमारे देश में एक बड़ी प्रॉब्लम भी है भाई। देखिए, बेस्ट और रेस्ट में बहुत ह्यूज डिफरेंस है। अब IIT Bombay top level institute है, IIT Bombay, IIT Kanpur, IIT Chennai, IIT Delhi, but क्या सारे ही इंस्टीट्यूशंस इतने अच्छे हैं? मैं केवल इंजीनियरिंग फील्ड की बात कर रहा हूं। आप एमबीए फील्ड में चले जाओ अलग इंस्टीट्यूशंस है, आप आर्ट्स के फील्ड में चले जाओ अलग इंस्टीट्यूशंस है। तो क्या हम एज अ देश इस बात को अफोर्ड कर सकते हैं कि एक जगह पे हमको कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस नजर आए जो बिल्कुल ही टॉप लेवल के हैं, तो उनको आप कह सकते हो आइलैंड्स ऑफ सुपीरियोरिटी, और उसके चारों तरफ जो समुंदर हो वो मीडियोकर कॉलेजेस का हो, एवरेज कॉलेजेस का हो। तो एज अ नेशन अगर हमको ग्रो करना है तो उससे काम नहीं बन पाएगा। हमें बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट चाहिए जो कि क्वालिटी में बहुत ज्यादा अच्छे हो। कुछ इंस्टीट्यूट्स क्वालिटी में बहुत अच्छे हो गए और बाकी इंस्टीट्यूट एवरेज हो गए, इससे भाई देखो बात नहीं बनेगी। ओके, फिर भाई यूनिवर्सिटीज की बात करिए तो यूनिवर्सिटीज करती क्या है? Quality dissemination of knowledge, skill and application orientation, और उससे एक्सीलेंस आए। फिर ये जो यूनिवर्सिटीज हैं they make a seminal contribution to research, publications, patents and innovations. अगर आप यूनिवर्सिटीज की परफॉर्मेंस को असेस करना चाहते हो, आप एक सिंगल मैट्रिक पे असेस नहीं कर सकते हो, आपको रेंज ऑफ मैट्रिक्स लगेंगे, बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स लगेंगे, और इन अलग-अलग फैक्टर्स के हिसाब से अलग-अलग रैंकिंग्स अपने रिजल्ट्स निकालती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप A R W U ranking की बात करो, आप बोलोगे ए आर डब्ल्यू यू क्या है, तो यह है academic ranking of world universities. T H E क्या है, टाइम्स हायर एजुकेशन। क्यू एस क्या है, क्वाक्रेली साइमंड्स मतलब रैंकिंग। तो ये सब छोटे में लिख रखा है टी एच ई क्यू एस, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने पहले आपको बता दिया। तो अगर आप A R W U ranking की बात करो तो ये अपनी रैंकिंग में जो मेन इंपॉर्टेंस देते हैं वो रिसर्च परफॉर्मेंस को देते हैं। देखिए जब भी रैंकिंग की जाती है, रैंकिंग बहुत सारे पैरामीटर्स पे की जाती है। तो ए आर डब्ल्यू यू की रैंकिंग की जाती है on the basis of research performances, T H E वाली रैंकिंग की जाती है on the basis of 60% weightage to research, और क्यूएस वाली रैंकिंग में 20% वेटेज दी जाती है रिसर्च को। अब यहां पे बात की जा रही है NIRF की, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। इसमें 30% वेटेज दी जाती है research performance and professional practices को। ये आरपीपी वाला एलिमेंट अपने दिमाग में बैठा लो, अभी आगे आरपीपी वाले एलिमेंट के बारे में बार-बार बातचीत होगी। तो ये जो research performance and professional practices वाला एलिमेंट है, this is the most important element in deciding the genuineness of a ranking. NIRF 30% weightage देता है इस आरपीपी को। एक यूनिवर्सिटी के अंदर रिसर्च के ऊपर कितना काम हो रहा है, इसको एसेस करना बहुत जरूरी हो जाता है। तो अगर आप NIRF की बात करिए तो इसमें बहुत से कंबाइंड मैट्रिक्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी ने कितने पब्लिकेशंस निकाले हैं, उसको 35% वेटेज। तो इस 30% मतलब ये जो 30% वेटेज दिया जा रहा है research performance and professional practices को NIRF के अंदर, इस 30% के अंदर 35% है ऑन द बेसिस ऑफ कितने पब्लिकेशन है उस यूनिवर्सिटी के, 35% इस बेसिस पे कि उन पब्लिकेशंस की क्या क्वालिटी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट और पेटेंट का एंगल कितना है, ये 15 परसेंट वेटेज रखता है। और footprint of projects and professional practices ये 15 परसेंट वेटेज रखता है। और ये सबको मिला दो तो 30 परसेंट वेटेज आ जाएगा NIRF में किसका, research performance and professional practices का। अब अगर आप 100 यूनिवर्सिटीज का डाटा उठा के देखो तो आपको पता चलेगा कि बहुत सेग्रीगेशन है। टॉप की यूनिवर्सिटीज बहुत ऊपर है, बॉटम की यूनिवर्सिटीज बहुत नीचे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर NIRF 2020 की इस रैंकिंग की बात की जाए तो आपको पता चलेगा कि जो सबसे टॉप की यूनिवर्सिटी इंडिया के अंदर, उसने रिसर्च परफॉर्मेंस में 92.16 परसेंट स्कोर किया है। मतलब out of 100 percent research performance पे 92.16 परसेंट स्कोर कर रही टॉप यूनिवर्सिटीज। लेकिन अगर आप टेंथ बेस्ट यूनिवर्सिटी पर आ जाते हो इंडिया के अंदर, तब रिसर्च परफॉर्मेंस पे परफॉर्मेंस आ जाती है 60.52 परसेंट की। जी हां, सोचिए, हमारी NIRF की रैंकिंग में जो नंबर वन पे है वो रिसर्च परफॉर्मेंस में दे रहा है रैंकिंग 92.16 परसेंट की, परफॉर्मेंस 92.16 परसेंट की। मतलब इस तरीके से समझ लीजिए कि 100 नंबर है अगर रिसर्च के, तो फर्स्ट रैंक वाली यूनिवर्सिटी को 92 नंबर मिल रहे हैं, टेंथ बेस्ट वाली यूनिवर्सिटी को 60.52 नंबर्स मिल रहे हैं, ट्वेंटियथ बेस्ट यूनिवर्सिटी को 50.32 नंबर मिल रहे हैं, फिफ्टियथ बेस्ट यूनिवर्सिटी को 28.69 नंबर मिल रहे हैं। मतलब जैसे जैसे आपकी NIRF की टॉप 100 रैंकिंग्स में आप नीचे की तरफ जाओगे, रिसर्च परफॉर्मेंस के फील्ड में जो टोटल नंबर्स हैं, जो टोटल परसेंटेज है, टोटल परफॉर्मेंस है, वो गिरती ही जा रही है। और जब आप हंड्रेड बेस्ट यूनिवर्सिटी पे पहुंचोगे तब पता चलेगा कि ये आरपीपी 4.35 परसेंट पे आ गया। मतलब टॉप 100 यूनिवर्सिटी जिनकी हम रैंक निकाल रहे हैं, उसमें भी जो सौवीं नंबर की यूनिवर्सिटी है उसकी रिसर्च में जो परफॉर्मेंस है वो केवल 4.35 परसेंट है। तो आप सोच सकते हैं कि वो 935 यूनिवर्सिटीज जो कि इस टॉप 100 की रैंकिंग में पहुंच ही नहीं पाई, वहां पे रिसर्च के हाल कितने खराब होंगे। तो ये इंडिया के लिए एक प्रॉब्लमेटिक चीज है। फिर यूनिवर्सिटीज में एक और चीज बड़ी इंपॉर्टेंट जाती है कि कितने टीचर्स हैं, कितने रिसर्च स्कॉलर्स हैं। अब देखिए, नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेम पर कभी ये डिस्क्लोज नहीं करता कि एक पर्टिकुलर कॉलेज में कितने नंबर ऑफ टीचर्स हैं, कितने नंबर ऑफ रिसर्च स्कॉलर्स हैं। लेकिन हाँ, कुछ स्टैटिस्टिक्स ये जरूर होते हैं कि कितना एक्सपेंडिचर हुआ टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की सैलरीज के ऊपर, और इन रैंक्ड यूनिवर्सिटीज में कितने नंबर ऑफ पीएचडी ये स्टूडेंट्स एनरोल्ड हैं, तो कितने number of PhD students enrolled हैं और कितने नंबर ऑफ टीचर्स। देखिए, टीचर्स का नंबर नहीं दिया गया, बट हाँ, टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की जितनी सैलरी जाती है ये जरूर दिया हुआ है। तो अब इस कंटेक्स्ट में पता चलता है कि इंडिया में जो टॉप 10 यूनिवर्सिटीज हैं NIRF के फ्रेमवर्क के हिसाब से, वो एवरेज एनुअली, मतलब एनुअली वो सैलरीज पे 391.72 करोड़ रुपए खर्च करते हैं। मतलब NIRF की जो टॉप 10 यूनिवर्सिटीज हैं ये ऑन एन एवरेज सैलरी देने में 391.72 करोड़ रुपए खर्च करते हैं। तो इससे ये पता चलता है कि हाँ भाई, इनके टीचर्स बहुत ज्यादा होंगे, क्वालिटी लेवल के टीचर्स होंगे, इसलिए ज्यादा पैसा दिया जा रहा है। वहीं पे वो यूनिवर्सिटीज जो 41 से 50 रैंक में आती हैं वो ऑन एन एवरेज सालाना एक सौ उन्नीस चौसठ करोड़ रुपए खत्म कर रही है सैलरीज पे, तो टॉप 10 खत्म कर रही है 392 करोड़ लगभग, और फिर 41 से 50 रैंकिंग वाली कर रही है 120 करोड़ लगभग। मतलब ऑब्वियस सी बात है, अगर सैलरी में खर्चा कम हो गया तो नंबर ऑफ टीचर्स हायर्ड भी कम हो गए और ओवरऑल उन टीचर्स की क्वालिटी भी कम हुई होगी, क्योंकि बेस्ट टीचर तो बेस्ट कॉलेजेस में होंगे। फिर नेक्स्ट 91 से 100 वाली जो रैंकिंग वाली यूनिवर्सिटीज हैं वो ऑन एन एवरेज हर साल 79.26 करोड़ रुपए खत्म करती हैं किसके ऊपर, अपने टीचर्स के ऊपर। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे सिनेरियो दे रखा है। मतलब जैसे कि जैसे आप रैंकिंग में नीचे आ रहे हो, ठीक है, वैसे वैसे ओवरऑल सैलरीज में जो खर्चा हो रहा है वो भी ओवरऑल कम हो रहा है। तो इसका मतलब ये है कि quality of teachers and quantity of teachers भी घट रहा होगा विद द डिक्रीजिंग रैंक। फिर अगर आप टॉप 10 यूनिवर्सिटीज की बात करो NIRF वाली, तो इन यूनिवर्सिटीज में ऑन एन एवरेज 2627 रिसर्च स्कॉलर्स हैं। लेकिन अगर आप 41 से 50 रैंकिंग वाली यूनिवर्सिटीज को देखोगे तो ऑन एन एवरेज हर यूनिवर्सिटी में केवल 1036 पीएचडी स्टूडेंट्स या रिसर्च स्कॉलर्स हैं। और अगर आप बॉटम 10 रैंकिंग वाली यूनिवर्सिटीज में चले जाओ, 91 से 100 वाली में चले जाओ, तो ऑन एन एवरेज केवल 165 रिसर्च स्कॉलर्स है। तो जैसे जैसे रैंकिंग गिर रही है वैसे वैसे नंबर ऑफ रिसर्च स्कॉलर्स भी गिर रहे हैं। मतलब NIRF की रैंकिंग में एक इंडिकेटर बिल्कुल फिक्स है कि जितने ज्यादा आपके नंबर ऑफ रिसर्च स्कॉलर्स होंगे उतनी ही आपकी रैंक आरपीपी में अच्छी होगी। समझ गए? तो कुल मिला के एक और चीज यहाँ पे क्लियर हो जाती है कि भाई वो इंस्टीट्यूट्स जो कि इन रैंकिंग्स में नहीं आ पाए, हो सकता है कि वहाँ पे सैलरीज टीचर्स को कम दी जाती हो, नंबर ऑफ टीचर्स वहाँ पे कम हो, नंबर ऑफ रिसर्च स्कॉलर्स वहाँ पे कम हो, ओवरऑल आरपीपी की परफॉर्म उन, परफॉर्मेंस उन यूनिवर्सिटीज की कम हो, और इन सब चीजों को यहाँ पे इंप्रूव करने की जरूरत है। ये बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। I hope चीजें क्लियर हो गई इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। Done and dusted, the NRC process needs closure, not another reboot. मतलब NRC प्रोसेस को खत्म करने की जरूरत है, फिर से शुरू करने की जरूरत नहीं है, ये यहाँ पे बोला जा रहा है। तो क्या फिर से शुरू हो रहा है? देखिए, already National Register of Citizens को डिक्लेयर किया जा चुका है। 31 अगस्त 2019 को, 31 ऑफ अगस्त 2019 को NRC पब्लिश किया गया था। ओके, और तब से लेके अब तक कोई क्लैरिटी नहीं कि NRC इंप्लीमेंट होगा कि नहीं होगा, जिन लोगों को इंक्लूड नहीं किया गया उनके खिलाफ क्या होगा, कुछ भी पता नहीं चल पा रहा है। तो अब ऐसा लग रहा है कि नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स एक एंड एंडिंग सागा हो गई है। सबसे खास बात यहाँ पे ये है, अभी रिसेंटली ये चीज न्यूज में क्यों है, तो ये रिसेंटली जो फॉरेनर ट्राइब्यूनल है Karimganj district of southern Assam का, इसने एक मैन की सिटीजनशिप के ऊपर अपना डिसीजन सुनाया और इसने ये बोला कि देखिए जो 31 अगस्त 2019 को NRC पब्लिश किया, ये फाइनल NRC है। अब ये फाइनल NRC क्यों नहीं है, इस बात को लेके क्या डाउट है। देखिए, 33, तीन करोड़ तीस लाख जो लोग हैं आसाम के, उसमें से लगभग 1.9 मिलियन, 19 लाख लोगों को NRC में जगह नहीं मिली। मतलब National Register of Citizens में जब इन 19 लाख लोगों को नहीं जोड़ा गया तो इस बात पे डाउट आ गया कि ये 19 लाख लोग अपनी सिटीजनशिप को प्रूव नहीं कर पाए। तो अगर ये अपनी सिटीजनशिप को प्रूव नहीं कर पाए मतलब ये इंडिया के नागरिक नहीं है, तो मोस्ट प्रॉब्ली ये बांग्लादेश से आए हुए होंगे। ठीक है, एक चीज ये क्लियर हो गई। लेकिन अब आप समझिए, अगर National Register of Citizens के अंदर किसी का नाम नहीं आया तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो इंडिया का नागरिक नहीं है, उसको एक मौका दिया जाएगा अपने आप को प्रूव करने का। तो सबसे पहले तो इन 19 लाख लोगों को एक रिजेक्शन स्लिप इशू की जाएगी और उस रिजेक्शन स्लिप के आधार पर ये लोग फॉरेनर ट्राइब्यूनल में जाके अपील कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट पेश कर सकते हैं और बोल सकते हैं हम इस देश के नागरिक हैं। अब प्रॉब्लम यहां पे यह है कि जो, जो 19 लाख लोगों को यहां पे इंक्लूड नहीं किया गया NRC में, इसके बहुत सारे अलग-अलग क्वार्टर से अलग-अलग रीजंस आने लगे। कुछ लोग ये बोलने लगे कि भाई बंगाली हिंदूज को यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया, इनको विक्टिमाइज किया जा रहा है। कुछ लोग ये बोलने लगे कि बंगाली ओरिजिन मुस्लिम्स को यहाँ पे विक्टिमाइज किया जा रहा है। कुछ लोग ये बोलने लगे कि आसाम के जो इंडिजिनस पीपल है तुमने उन्हीं को लिस्ट में जगह नहीं दी। तो अलग-अलग लोगों के अलग-अलग व्यू पॉइंट यहाँ पे निकल के आ गए। अब सबसे खास बात यहाँ पे ये है कि फाइनल डॉक्यूमेंट के पब्लिकेशन की अगर बात की जाए तो अब एक डिमांड ये उठ रही है, आसाम और केंद्र की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन किया कि भाई आप एक काम करो, रीवेरिफिकेशन करा लो ड्राफ्ट NRC का, ये जो national registration of register of citizens है इसका थोड़ा रीवेरिफिकेशन करवा लो। तो जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स हैं आसाम की वहां पे 20% रीवेरिफिकेशन करवा लो और बाकी जगहों पे 10% रीवेरिफिकेशन करवा लो। लेकिन फिर बाद में क्या हुआ कि जो स्टेट के NRC के कोऑर्डिनेटर थे प्रतीक हलेजा, उन्होंने बोला कि भाई 27% नामों का तो रीवेरिफिकेशन ऑलरेडी हो चुका है। तो ये पहले की बात बता रहा हूं, अभी से 2-3 साल पहले की। फिर हितेश देव, अभी क्या है कि इस साल मई 2021 में जो स्टेट की NRC अथॉरिटी के हेड हैं हितेश देव शर्मा, इन्होंने क्या बोला, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की और उन्होंने बोला कि भाई ये जो 31 अगस्त 2019 की लिस्ट है इसको फिर से रीवेरीफाई करो। क्यों रीवेरीफाई करो? क्योंकि हितेश देव शर्मा का बोलना है कि कुछ एलिजिबल नामों को एक्सक्लूड कर दिया गया है और कुछ इनएलिजिबल नामों को जोड़ दिया गया है, तो फिर से रीवेरिफिकेशन की जरूरत है। और आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्व शर्मा तो ये बोल ही रहे हैं कि जो डिस्ट्रिक्ट्स आसाम की बॉर्डर, बॉर्डर करती है बांग्लादेश के साथ, वहां पे 20% रीवेरिफिकेशन होना चाहिए और बाकी जगहों पे 10% होना चाहिए। तो मतलब अब NRC जो पब्लिश हुई है 31 अगस्त 2019 को, इसमें रीवेरिफिकेशन की बातें उठ रही हैं। सरकार का, राज्य की सरकार का और केंद्र की सरकार का बोलना है कि बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्ट्स में 20% रीवेरिफिकेशन करो और बाकी जगहों पे 10% वेरिफिकेशन, रीवेरिफिकेशन करो। और जो आपके स्टेट के NRC अथॉरिटी के हेड हैं हितेश देव शर्मा, ये बोल रहे हैं कि पूरा रीवेरिफिकेशन करो। अब क्या पूरा रीवेरिफिकेशन आसान है? अपने आप में बहुत मुश्किल काम है। प्लस NRC पे कोई काम भी नहीं हो रहा है। NRC का सिंपल प्रोसेस ये था कि जितने भी लोग एक्सक्लूड किए जाएंगे, मान लो यहाँ पे 1.9 मिलियन लोग एक्सक्लूड किए गए, तो इनको रिजेक्शन स्लिप दी जाएगी और इसी रिजेक्शन स्लिप के आधार पे फॉरेनर ट्राइब्यूनल में जाएंगे। इनको रिजेक्शन स्लिप भी नहीं दी जा रही है अभी के लिए, तो काम बिल्कुल रुक गया है। और अगर आपका NRC में नाम नहीं आया है तो आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सब चीजें नहीं मिलेंगी, तो आप बीच में फंस जाओगे यहाँ पे। और कुछ लोग ऐसे ही 19 लाख लोग बीच में लटक गए हैं।
और जो पब्लिकेशन, ये जो NRC पब्लिश हुआ है, इसके बाद जो प्रोग्रेस है वो काफी धीमी पड़ गई। It has been excruciatingly slow. Okay, NRC के जो कोऑर्डिनेटर हैं जिन्होंने अपनी पिटीशन फाइल की कि रीवेरिफिकेशन कराओ, इनकी भी पिटीशन पेंडिंग है। एक जमियात उलेमा ई हिंद नाम का ऑर्गेनाइजेशन है, इसने भी अपनी पिटीशन फाइल की है, वो भी यहाँ पे पेंडिंग है। तो कुल मिला के यहाँ पे चीजें पेंडिंग है। ऑथर बस यही बताने की कोशिश कर रहा है कि यार आपने ओवरऑल यहाँ पे NRC निकाल दिया, आप कम से कम इस NRC को फॉलो अप तो करो, इसको बीच में रोक के क्यों रख रखा है? This is not good. अच्छा, इकतीस अगस्त 2019 को जब ये फाइनल NRC पब्लिश हुई थी, उससे पहले जुलाई 2018 को जो ड्राफ्ट NRC आई थी उसमें 4 मिलियन लोगों के नाम नहीं थे, 40 लाख लोगों के नाम नहीं थे। और उसके बाद एक और ड्राफ्ट लिस्ट आई थी उसमें 1 लाख लोगों के और नाम नहीं थे। तो लगभग 4.1 मिलियन लोगों के नाम पहले नहीं जोड़े गए थे इस NRC में। लेकिन जब फाइनल NRC नाम NRC निकली तो 2.2 मिलियन लोगों के नाम जोड़ दिए गए। समझिए, जब ड्राफ्ट NRC निकली थी, फाइनल नहीं पब्लिश हुई थी, तो 4.1 लगभग 41 लाख लोगों के नाम नहीं जोड़े गए थे। लेकिन जब फाइनल NRC आई तो इन इस 41 लाख में से 22 लाख मतलब 2.2 मिलियन के नाम जोड़ दिए गए। तो कुल मिला के फाइनल लिस्ट में 1.9 मिलियन लोग ऐसे बचे जिनके नाम NRC में नहीं है। इन 1.9 मिलियन लोगों को रिजेक्शन स्लिप्स इशू करनी है, जिस रिजेक्शन स्लिप के अगेंस्ट ये 1.9 मिलियन लोग फॉरेनर ट्राइब्यूनल में जाएंगे, अपने डॉक्यूमेंट दिखाएंगे और क्लेम करेंगे कि हम इंडिया के सिटीजन हैं। और मान लो इनका क्लेम रिजेक्ट किया जाता है, तब इनकी पेरेंट कंपनी, सॉरी, इनकी पेरेंट कंट्री बांग्लादेश के साथ फॉर्मल प्रोसीडिंग शुरू की जाएंगी और बांग्लादेश को बोला जाएगा कि भाई अपने नागरिक को वापस ले लो। ये पूरा का पूरा प्रोसेस है, लेकिन ये प्रोसेस बीच में गया है लटक, और इसकी वजह से कुछ लोगों की पूरी की पूरी जिंदगियां लटक गई हैं। इनफैक्ट ये जो NRC आया है इसको ऑफिशियल अप्रूवल भी नहीं मिला है, रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया का नोटिफिकेशन नहीं आया है जो कि NRC को लीगल बताएगा। तो कुल मिला के इस NRC को फॉलो अप करने की जरूरत है, फिर से इस गार्गेंटुअन एक्सरसाइज को शुरू करने की जरूरत नहीं, क्योंकि फिर से शुरू कर दोगे तो पैसा बहुत लगेगा और एंड में जो लिस्ट निकल के आएगी खुश उससे भी नहीं होंगे लोग। तो अभी प्रेजेंट लिस्ट में जो गलतियां हैं इनको आप सुधारो और इसके बेसिस पे आप फॉलो अप करो चीजों को, ना कि आप पूरी की पूरी एक्सरसाइज को फिर से शुरू कर दो। ये बताया जा रहा है यहाँ पे। ये जो बैड बैंक वाला आर्टिकल है इसका रेफरेंस मैं आपको ऑलरेडी दे चुका हूं। अब आखिरी आर्टिकल अपना डिस्कस कर लेते हैं, एक ही आर्टिकल आज और डिस्कस करना है, और वो कौन सा है आपका, the end of ease of doing business rankings. भाई ये जो ease of doing business rankings हैं इनमें बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं और इसको स्क्रैप कर दिया गया। अब इसको स्क्रैप क्यों किया गया? 16 सितंबर वर्ल्ड बैंक को, वर्ल्ड बैंक ने अपनी flagship publication doing business report को आप कह सकते हो स्क्रैप कर दिया। अब सबसे खास बात यहां पे यह है कि ये जो पर्टिकुलर रैंकिंग थी काफी इंपॉर्टेंट हुआ करती थी। इश्यूज क्या पॉइंट आउट किए गए थे? इश्यूज ये पॉइंट आउट किए गए थे कि भाई जो 2018 ease of doing business index की रैंकिंग निकली थी, जो 2020 का एडिशन निकला था उसमें प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये थी कि क्रिस्टालिना जॉर्जीवा जो कि अभी के लिए मैनेजिंग डायरेक्टर है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, जब ये रिपोर्ट निकल रही थी तब ये वर्ल्ड बैंक में थी और उस समय पे इन्होंने वर्ल्ड बैंक के इंटरनल डिपार्टमेंट के ऊपर प्रेशर डाला कि तुम चाइना की रैंकिंग अच्छी करो।
और चाइना की रैंकिंग को आर्टिफिशियली यहाँ पे अच्छा किया गया। मतलब कुछ कंट्रीज यहाँ पे ऐसी हैं जो जबरदस्ती अपने पॉलिटिकल क्लाउड के थ्रू अपनी बिजनेस की रैंकिंग को सुधारना चाहती हैं, जिसमें चाइना का एक नाम निकल के आ रहा है। प्लस ऑथर ये बता रहे हैं कि इस रैंकिंग के बंद होने का एक मेजर इंपैक्ट पड़ेगा। मेजर इंपैक्ट क्यों पड़ेगा? क्योंकि दुनिया भर की कंट्रीज बहुत सारे बिजनेस डिसीजंस इसी रैंकिंग के दम पे लेती हैं। दुनिया भर की कंट्रीज अपनी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग को इंप्रूव करना चाहती थी। अलग-अलग लीडर्स ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंक टारगेट्स बना रखे थे। इनफैक्ट हमारे खुद के honourable prime minister Narendra Modi साहब ने अपने एडमिनिस्ट्रेशन को बोला था कि आप इंश्योर करिए कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में इंडिया टॉप 50 रैंक्स पर है। क्योंकि जब हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में ऊपर होते हैं, हमारे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आनी आसान होती है, एफडीआई आनी आसान होती है, कंट्रीज की पॉलिटिकल हेफ्ट ज्यादा होती है, उनकी पब्लिक इमेज और इंटरनेशनल इमेज ज्यादा होती है। लेकिन कुछ कंट्रीज इन सब चीजों को आर्टिफिशियली चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे हो गया चाइना। हालांकि मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे ऑथर प्रेजेंट सरकार को भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं, उस पॉइंट को भी, भी डिस्कस करेंगे। फिर यहाँ पे पेरुवियन इकोनॉमिस्ट का एग्जाम्पल दिया गया, हर्नांडो डी सोटो नाम के एक पेरुवियन इकोनॉमिस्ट हैं। अब पूरी की पूरी ये जो ease of doing business index की जो रैंकिंग का जो बेस है, वो बेस क्या है कि भाई जो भी स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट किए जाते हैं यहाँ पे वर्ल्ड बैंक को, उन स्टैटिस्टिक्स को सिंपल तरीके से कंपाइल करना और स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट करने का भी तरीका सिंपली सिंपल होना चाहिए और ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। ओके, अगर आपको फ्री मार्केट में फ्लोरिश करना है तो जो रिपोर्टिंग है उस रिपोर्टिंग में इंटरवेंशन नहीं होना चाहिए। ओके, अब क्या होगा कि जो मैनेजमेंट कंसल्टेंट्स हुआ करते थे, कॉर्पोरेट लॉयर्स हुआ करते थे, they collect the information for the index on time required for regulatory compliance as per the statute de jure and not as per practice de facto from select terms and larger firms. Advanced countries usually hold index top rankings. मतलब कुल मिला के ये बोला जा रहा है कि वर्ल्ड बैंक के इंडेक्स में एक प्रॉब्लम ये भी थी कि जो डाटा का कलेक्शन था उसमें कुछ ना कुछ इश्यूज थे, बहुत ट्रांसपेरेंट तरीके से डाटा का कलेक्शन नहीं हो रहा था। प्लस फ्री मार्केट इकोनॉमी के कंसेप्ट्स को प्रमोट करती हैं ये ease of doing business rankings, और फ्री मार्केट इकोनॉमीज फ्रीडम के बेसिस पे ऑपरेट करती है, और जब कंट्रीज की सरकारें इसमें इंटरफेयर करेंगी तो चीजें ट्रांसपेरेंट तरीके से नहीं होंगी। अगर आप इंडिया की बात करो तो इंडिया 2014 में 130 से 140 पोजीशन पे था, 2019-20 तक ये 63वीं पोजीशन पे पहुंच गया। और इसके बेसिस पे हमारी देश की सरकार ये क्लेम करने लगी कि मेक इन इंडिया सक्सेसफुल हो गया है, 2014 का ये जो हमारा मेक इन इंडिया कैंपेन है ये जबरदस्त हो गया है, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो शेयर था जीडीपी में उसको 16-17% से बढ़ा के हम 25% तक ले जाएंगे। तो ये सब चीजें ईज ऑफ डूइंग बिजनेस से पता चल रही है कि हाँ हो रही हैं, 1100 मिलियन एडिशनल जॉब्स क्रिएट होंगी। एक्चुअली में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में जब इंडिया ने अपने आप को इंप्रूव किया ना, तो हमारी सरकार ये क्लेम करने लगी कि हाँ भाई हम इन पर्टिकुलर पैरामीटर्स की तरफ बढ़ रहे हैं, हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का जो शेयर है अपनी जीडीपी में वो 16-17% से बढ़ा के 25% की तरफ ले जा रहे हैं, हम 2022 तक 10 करोड़ एक्स्ट्रा जॉब्स यहां पे पैदा कर देंगे, 2025 हो गया था बाद में, लेकिन एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे कुछ हो नहीं रहा था।
तो ऑथर यही बोल रहा है कि ग्राउंड लेवल में ये सारे के सारे क्लेम पूरे नहीं हो रहे हैं और इंडिया की ranking ease of doing business में ऊपर जा रही है, तो ये कैसे हो रहा है? क्या इंडिया भी यहाँ पे अपने पॉलिटिकल क्लाउड को इस्तेमाल कर रहा है? तो ये भी बात यहाँ पे उठाई जाने लगी। अगर आप हमारी एक्चुअल परफॉर्मेंस की बात देखो तो जो ग्रोथ रेट थी जीडीपी मैन्युफैक्चरिंग की वो 13.1% गिरी, 15.6% में, एक्चुअली 13.1% थी जीडीपी मैन्युफैक्चरिंग की ग्रोथ रेट 2015-16 में, ये पहुंच गए 2019-22 में, 19-20 तक माइनस टू पॉइंट फोर परसेंट। तो मैन्युफैक्चरिंग जीडीपी की ग्रोथ हमारी गिरी है। एफडीआई इनफ्लो टू जीडीपी का जो रेशियो है वो लगभग डेढ़ परसेंट पे है। Fixed investment to GDP ratio है वो 2014-15 में 30.1% था, 2019-20 में 26.9% आ गया है। तो बोला यह जा रहा है कि एक्चुअल में जो इकोनॉमिक पैरामीटर्स है इंडिया के वो खराब हो रहे हैं, तो आपकी ease of doing business ranking कैसे अच्छी हो रही है, बस इस बात को क्वेश्चन कर रहे हैं ऑथर यहाँ पे। अब हिंदू का आर्टिकल है तो सरकार के अगेंस्ट तो क्वेश्चन आएगा ही यहाँ पे, ये तो बड़ी नॉर्मल सी बात है। फिर चाइना के ऊपर भी यहाँ पे सवाल उठाया जा रहा है। चाइना की फिनोमिनल इकोनॉमिक प्रोग्रेस दिखाई गई, इसकी तगड़ी एग्रीकल्चरल प्रोग्रेस दिखाई गई, जितनी इसकी प्रोग्रेस एक्चुअली में नहीं थी उससे ज्यादा दिखाई गई। फिर अगर आप चिली में रैंकिंग की बात करो तो चिली में भी रैंकिंगों को मैनिपुलेट किया गया। कैसे मैनिपुलेट किया गया? तो अगर आप देखो कि अगर चिली में कंजर्वेटिव गवर्नमेंट है तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग उसकी अच्छी हो जाएगी, लेकिन वहीं पे अगर चिली में सोशलिस्ट गवर्नमेंट आ गई तो उनकी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग नीचे चली जाएगी। अब ये क्या तरीका हो गया? मतलब तुम्हारी गवर्नमेंट में अगर कंजर्वेटिव की सरकार है तो तुम्हारी रैंक अच्छी हो जाएगी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की, और सोशलिस्ट की सरकार है तो रैंक नीचे गिर जाएगी। अरे मेजर्स तो इकोनॉमी के लिए वही हो रहे हैं, तो इसका मतलब आप सरकारों के हिसाब से रैंकिंग दे रहे हो, इकोनॉमी के मेजर्स के हिसाब से रैंकिंग नहीं दे रहे हो। तो इस प्रकार की बहुत सारी चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं। प्लस इंडिया में इस, इस पर्टिकुलर बिजनेस रैंकिंग्स को एक और गलत चीज के साथ जोड़ा जा रहा है। इंडिया ने एक्चुअली में ease of doing business index की रैंकिंग को सुधारने के नाम पे जो लेबर लॉज हैं और उनके एनफोर्समेंट को बहुत ज्यादा लैक्स कर दिया है। अब जो फर्म्स हैं वो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को ज्यादा हायर कर सकती हैं, कभी भी उनको हायर कर सकती हैं, कभी भी उनको फायर कर सकती हैं। तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग को इंप्रूव करने के नाम पे लेबर लॉस को बहुत ज्यादा लैक्स, बहुत ज्यादा रिलैक्स कर दिया गया इंडिया के अंदर, जिसके चलते ऑफिशियल लेबर इंस्पेक्शन सिस्टम कमजोर पड़ रहे हैं, एम्प्लॉयज जो चाहते हैं वो अपने लेबर्स के साथ करते हैं, ये सब चीजें गलत हैं। रेगुलेटरी कॉम्प्लायंसेज एम्प्लॉयज नहीं कर रहे हैं, फला फला चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं। लेबर डिपार्टमेंट की ताकत यहाँ पे कम हो रही है, लेबर डिपार्टमेंट को ओवरऑल रोका जा रहा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर कर्नाटका में ये जो विंस्ट्रॉम की आईफोन असेंबली थी, वहां पे जो वर्कर्स ने बवाल किया, बाद में पता चला कि हाँ भाई एप्पल को भी मालूम पड़ा कि जो विंस्ट्रॉन है वो गलत काम कर रहा है। तो ये सब चीजें क्या दिखाती है? ये सब चीजें ये दिखाती है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के नाम पे जो हमारी सरकार है वो लेबर लॉस को रिलैक्स कर रही है, प्रो लेबर काम ना करके एंटी लेबर काम कर रही है, बस एम्प्लॉयर्स को ही खुश करने में लगी हुई, इस प्रकार की बातें यहाँ पे बोल रही हैं। तो अच्छा ही है कि यहाँ पे ease of doing business ranking को स्क्रैप कर दिया गया है, ऐसा यहाँ पे आर नागराज साहब बोल रहे हैं। तो ये था आज का एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करें। आप हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Good bye friends, have a great day.